बैंगलोर से अराउंड 95 किलोमेटर दूर करनाटका के चिक्क बलापूर डिस्टिक्ट में जैसे कि मैंने आपको पिछली दोनों वीडियो में बताया था कि अगर आप यहां आना चाहते हैं तो यहां से अराउंड 10 किलोमेटर दूर सबनहली लेक और वहां से 15-16 किलोमेटर आगे मौजूर सूप्रसिद लेपाक्षी मंदिर यह तीनों जगा एक ही दिन में आप कवर क कर सकते हैं और यहां जाने वाला रास्ता यह एक बोनस की तरह है क्योंकि रास्ता बहुत ही सुन्दर बहुत ही सीनेक और कामिंग है प्लस रोड्स इतने अच्छे हैं कि यहां ड्राइब करने में आपको मज़ा आ जाएगा एंड आप यहां स्कूर्टी या बाइकार आ सकत इस पोड के ऊपर तक पहुंचने के लिए इस तरह सीडिया है और इन सीडियों के जस सामने एक छोटू पार्किंग स्पेस है जहां आप अपनी कार और स्कूर्टी पार्क कर सकते है और या गुड़ तो गो चार सो साल कुराने इसके लिए में कुछ अरांड साथ सो सीडिया है और उस समय इस किले का निर्माण युद्ध को ध्यान में रखते हुए बहुत ही स्ट्रेटेजिकली किया गया था इस किले में ऐसे 19 चटानी तलाब बनवाए गए थे जिनमें 3 लाख लीटर तक बारिश का पानी इकठा करने की कपैस्टी थी और इन इंटरलिंक्ट रॉक पॉंड्स और टैंक से किले में वाटर रिक्वाइर्मेंट को पूरा किया जाता था हुआ हुआ है दोस्तों इस किले के टॉप पर पहुंचने के लिए आपको सेवन लेवल्स मंजिलो या फिर पढ़ावों से होकर गुजरना होता है और हर पढ़ाव पर आपको एक गुप्ट मार्क भी दिखेगा जिसे युद्ध या एमर्जेंसी में यूज किया जाता होगा और यह था हमारा पहला पड़ा और बारिश की वज़े से पूरे फोर्ट में आपको हर तरफ जाडियां और गुरी देखने मिलेगी जो कि देखने में बहुत सुन्दर भी लगती है पर स्टिल आइविल रेकमेंड कि आप स्पोर्ट शूस पहन कर भी जाएं क्योंकि वहां प हम जाइब बहुत्प्तिल आइब रयार अच में शर्ब ट्र थाह से 5 कि गेंड़ी जाईब आपको उु दो बाहाद कि लोड़ीं लगत you झाल झाल दोस्तों बड़े-बड़े बोल्डस के बीच से इन नेरो रास्तों से होते हुए टॉप तक औरचने में आपको सच में बहुत मजा आएगा ये फोर्ट और इसकी सरांडिंग इतनी सुंदर और पीस्पुल है कि अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ यहां जाओगे तो यू आपको है। इस ट्रेक का चेमा और आपकी पडाव था क्योंकि इसके बाद हम तॉप पर पहुंच गए थे अज पाँच गए तोप पहुंच गए थे लेट में शो यू हाव बीटुफल को व्यूट व्यूट्फुल व्यूज़ूग व्यूज़ व्यूज़ यूज़ उक दोस्तों टॉप पर पहुंच कर ये दू चोटे चोटे हॉल नुमा कमरे आपको देखने मिलेगे जिसमें से ये एक साइड पर एक खाली हॉल है जिसमें जो पिलर्स है वह आपको बहुत जादा हमपी से सिमिलर सेम आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा और जो दूसरी साइड है वहाँ पर एक शिवलिंग है कहा जाता है कि ये जो शिवलिंग है ये श्री राम और रिशी विश्वमित्र ने यहां स्थापित किया था और ये 108 जोत्र लिंगों में से एक है आस पर विकिपीडिया ये गिला इतिहास से जुड़ी कई कहानिया अपने मीतर समेटे हुए आज भी इस जगह के इतिहास को वर्तमान से जोड़े खड़ा हुआ है और इसके इतिहास की कहानी बेहत दिल्चस्प है कहा जाता है कि सर बाइर गावडा यहां के गरीबों के रॉबिन हूप थे जो कि अमीरों को लूप कर वो पैसा गरीबों में बांट देते थे और यही रीजन बना उनकी मृत्यों का क्योंकि कुछ राईसों ने मिलकर उनकी हत्या करवा दी और इस तरह वो केवल 3 साल तक ही को गुडी बंडे गाउं का टॉप व्यू देखने मिलेगा जो की बेहत खुबसूरा दिखता है हुववगा का थी और इस तरह वड़े जहाईस प्रचाना आप लग का ऑग कर दो का दो और दो प्योंकि को अ झाल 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 तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताईए अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राब